तो फाइनली रीमेक कुमार यानी कि Akshay Kumar की एक और नई मूवी आ चुकी है थिएटर्स के अंदर, जिसका नाम है sarfira, जो कि एक रीमेक है एक तमिल मूवी जिसका हिंदी नाम है उड़ान और ओरिजिनल नाम है Soorarai Pottru. और तमिल वाले वर्जन के अंदर लीड रोल के अंदर हमें देखने को मिलते हैं सूर्या और इस मूवी के अंदर लीड रोल में है Akshay Kumar. तो हाँ, ये मूवी रीमेक है but with the same director, यानी कि जो ओरिजिनल मूवी के डायरेक्टर थे वही इस मूवी को यानी कि बॉलीवुड वाले वर्जन को भी डायरेक्ट कर रहे हैं। जो कि एक अच्छी बात यह भी है कि उस मूवी के सक्सेस के बाद वो अपनी क्राफ्ट के अंदर ज्यादा कुछ कॉम्प्रोमाइजेस नहीं कर पाएंगे। तो मूवी की कहानी की बात करें तो वो है बेस्ड ऑन ट्रू इवेंट्स वाली, जहां पर एक एजुकेटेड आम आदमी जो है वो अपनी एक एयरलाइंस खोलना चाहता है ताकि जो मिडिल क्लास लोग हैं या वो लोग जो कि इजीली अफोर्ड नहीं कर पाते एयरप्लेन्स की टिकट वगैरह, ताकि वो लोग इस साधन का उपयोग कर पाए और उनकी एक रेगुलर लाइफ के अंदर ऐड हो जाए। और ये एयरलाइंस वाला जो ड्रीम है वो ऐसे ही क्रिएट नहीं हुआ, उन्होंने अपनी लाइफ का एक सबसे दुखद घटना का सामना किया, तब जाके उनके दिमाग में ये चीज आई कि इस चीज को बदलना बहुत ज्यादा जरूरी है। जब वीर म्हात्रे का कैरेक्टर अपने पिता को उनके अंतिम समय पर देखने नहीं पहुंच पाता और उसके आने से पहले ही उनकी मृत्यु हो जाती है, तब उन्हें रियलाइज होता है कि लाइफ में काफी सारी चीजें पीछे छूट चुकी है और अब वो वापस नहीं आने वाली। और इसकी एक वजह एयरपोर्ट भी है, क्योंकि जब वहां पर वो टिकट बुक करा रहे थे तब उनके पास कुछ पैसे कम पड़ गए, अनफॉर्चुनेटली टिकट थोड़ी सी महंगी थी, तो वो किसी ना किसी तरह से जुगाड़ करके एक शहर से दूसरे शहर जाते हैं। समय लग जाता है बहुत, क्योंकि यही एक रास्ता उनके पास बचा था। ट्रेन में भी वो नहीं जा सकते क्योंकि उनके गाँव पर ट्रेन रुकती ही नहीं है। तो कहानी है जी आर गोपीनाथ की, जो कि फाउंडर है डेक्कन एयरलाइंस के, जो कि अब बंद हो चुका है कुछ फाइनेंशियल इश्यूज की वजह से। एक तरह से हम कह सकते हैं कि ये मूवी जी आर गोपीनाथ की लाइफ से इंस्पायर्ड है, नॉट अ बायोपिक मूवी, क्योंकि मूवी के अंदर हम देखते हैं जो तमिल वाला वर्जन था उसके अंदर मेन कैरेक्टर का नाम है नेंदुमरन और इस मूवी के अंदर है वीर म्हात्रे। अब कंफ्यूजन यही है कि मैं इस मूवी को एक बायोपिक कंसिडर करूं या फिर एक बेस्ड ऑन ट्रू इवेंट वाली स्टोरी। नाम तो छोड़ो, मूवी के अंदर जगह भी काफी अलग अलग देखने को मिलती है। तमिल वाले वर्जन में तेलंगाना और इस मूवी के अंदर महाराष्ट्र का एक छोटा सा गांव देखने को मिलता है। राधिका मदान भी हमें मूवी के अंदर देखने को मिलती है, जिनका कैरेक्टर प्यारा था, मतलब अच्छा खासा कैरेक्टर था और मैंने ओरिजिनल वाला वर्जन देख रखा है, तो मैं ये कह सकता हूँ कि एटीट्यूड काफी सिमिलर था उनका, जो कि लेडी थे हमें हमारे तमिल वर्जन के अंदर। और सिर्फ इतना ही नहीं, मूवी के अंदर और भी कई सारी चीजें आपको देखने को मिलती है जो कि सिमिलर थी तमिल मूवी से। ऑलमोस्ट सारी चीजें फ्रेम बाय फ्रेम चलती है वैसे ही जैसे तमिल वर्जन में थी। इवन जो ओरिजिनल वाली तमिल मूवी है वो दो घंटे तैंतीस मिनट की है और ये मूवी भी दो घंटे बत्तीस मिनट की है। परेश रावल का जो ओपोनेंट वाला कैरेक्टर है काफी बढ़िया था, सेम टू सेम वो भी तमिल वाले वर्जन से ही है। Akshay Kumar की परफॉर्मेंस मूवी के अंदर बढ़िया थी, तो काफी अच्छा काम किया इन्होंने। बट समहाउ मुझे जो एयरपोर्ट वाला सीन था, जो कि काफी इमोशनल सीन माना जाता है Soorarai Pottru मूवी से, इस मूवी के अंदर मुझे वो सीन इतना कन्विंसिंग नहीं लगा, इतना इंप्रेसिव नहीं लगा। जो इमोशन आने चाहिए थे वो आ रहे थे, बट मजा नहीं आ रहा था। आज भी Soorarai Pottru का अगर कोई स्टेटस वगैरह आता है जिसमें मेनली वही सीन हमें देखने को मिलता है और वो काफी इमोशनल सीन होता है। इवन मैंने हिंदी डब में देखा था, वो सीन फिर भी इम्पैक्टफुल था, जिसका एक रीजन ये भी हो सकता है कि जो सूर्या का चेहरा है वो दिमाग में छप चुका है, वो जो गिड़गिड़ाने वाला है, मतलब बहुत ज्यादा इमोशनल सीन था वो मूवी के अंदर, मैं बता नहीं सकता आपको। बट इसके अलावा बाकी जितने भी सीन्स वगैरह थे Akshay Kumar के सारे ही बढ़िया थे। जो इमोशनल सीन वो अपनी मम्मी के साथ उनका होता है जब वो अपने घर पहुंचते हैं, उस सीन के अंदर इमोशन जो निकल रहे थे वो एकदम परफेक्ट थे। बट फिर भी अगर आप मेरा रिकमेंडेशन चाहते हो तो मैं यही कहूंगा कि आप देखो Soorarai Pottru, जो कि ओरिजिनल तमिल वर्जन था। मैंने वो मूवी तब देखी थी जब अमेज़न प्राइम उस मूवी को हिंदी डब करके लाया था और बहुत ही बढ़िया मूवी थी, बहुत फील गुड और इंस्पायरिंग मूवी लगी थी मुझे वो। पर्सनली उस मूवी का क्लाइमैक्स बहुत प्यारा था वो, जो कि इस मूवी के अंदर भी काफी अच्छा लगता है। ओरिजिनल वर्जन इसलिए भी अच्छा था क्योंकि सूर्या ने उस कैरेक्टर को काफी अच्छी तरीके से प्रेजेंट किया है, उस कैरेक्टर को जिया है। अब अगर मैं Akshay Kumar को देखता हूँ ना तो वो ऐसा लगता है कि यार ये सूर्या की कॉपी क्यों कर रहे हैं, जबकि मुझे पता है कि यार वो कैरेक्टर जो है वो वीर महात्रे एक अलग ही कैरेक्टर है। सो ओवरऑल एक अच्छी खासी डिसेंट सी एवरेज मूवी मैं इसे कहूंगा, जहां एक एवरेज व्यूअर इस मूवी के अंदर ज्यादा गलतियां वगैरह नहीं निकाल पाएगा। और Akshay Kumar के फैंस आराम से इस मूवी को देखो, ये मूवी बहुत बढ़िया होने वाली है तुम लोगों के लिए। अच्छी बात, एटलीस्ट हम इस मूवी को Akshay Kumar की वर्स्ट मूवीज की लिस्ट में नहीं रखेंगे। ये मूवी अच्छी थी, इतनी बुरी नहीं थी जितना लोग कह रहे हैं। खैर आपने ये मूवी अब तक देखी या फिर नहीं देखी, नहीं देखी तो देख लो, आपकी इच्छा है, ओरिजिनल वाला भी देख सकते हो, अमेज़न प्राइम पर अवेलेबल है। और अगर Akshay Kumar के फैन हो तो जाकर ये भी देख सकते हो, नो ऐसा कोई इशू नहीं है इस मूवी को देखने में भी। मिलेंगे हम अगली वीडियो में, till then take care, bye bye.